नमस्कार दोस्तों, जी हाँ, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर देखा, video walls के बारे में। आपने कई बार कई मूवी सीन्स के अंदर या फिर कोई अगर आपने खुद ने प्रैक्टिकली कोई कंट्रोल रूम देखा हो, कभी कोई सर्विलेंस सेंटर देखा हो, जिसके अंदर आपने देखा होगा कि एक जो चीफ होता है वो खड़ा है और उसके सामने एक बहुत ही बड़ी आलीशान डिस्प्ले लगी होती है और उसके अंदर पूरे के पूरे कैमरास दिखाए जाते हैं, सर्विलेंस कैमरास दिखाए जाते हैं। कुछ सेक्शन में कैमरा चल रहा है, कुछ सेक्शन में एनालिटिक्स चल रहा है। कई बार ऐसा भी होता है कि कोई एडवर्टाइजमेंट चल रही है, उसमें भी आपने कोई मॉल में देखा होगा कि वहां पर भी एक बहुत ही बड़ी डिस्प्ले लगी होती है। लेकिन ये जो बहुत ही बड़ी डिस्प्ले है वो आपने देखा होगा कि एक जैसी नहीं होती, उसमें कुछ ब्लॉक्स होते हैं। तो दोस्तों इसी को बोलते हैं Video Wall. Video Wall के अंदर अलग-अलग एलईडीज होती हैं और ये अलग-अलग एलईडीज को कंबाइन करके एक पूरा का पूरा डिस्प्ले बनाया जाता है, ये कहलाता है Video Wall. तो आज के इस वीडियो के अंदर हम यही समझने वाले हैं कि एक्चुअली ये Video Wall होता क्या है, कैसे बनता है और इसका हमारी सर्विलेंस इंडस्ट्री के अंदर या फिर एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री के अंदर कितना बड़ा रोल है और इसको आप किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हो। दिखता बहुत ही पेचीदा मामला है, लेकिन जब मैंने इसको समझा तो ये बहुत ही सिंपल सा सॉल्यूशन निकला। तो मैंने सोचा कि क्यों ना सिंपली ये भी आप लोगों के सामने मैं परोस ही दूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि अगर हम लोग Video Wall लगाएं तो इस Video Wall लगाने के बेनिफिट्स क्या है। हम लोगों ने मोस्ट ऑफली बहुत सारे कैमराज लगाए होंगे और हम लोग इस वीडियो को बना रहे हैं एज ए सर्विलेंस इंडस्ट्रीज ज्यादातर कि सर्विलेंस इंडस्ट्री के अंदर हमारा ये जो Video Wall का कॉन्सेप्ट है वो क्यों है। तो जब भी Video Wall का प्लानिंग किया जाता है तो Video Wall इसलिए प्लानिंग करते हैं कि आप एक फुटेज को या फिर एक कैमरा को एक बड़ी सी स्क्रीन के अंदर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। दूसरी चीज की अगर आप इसके अंदर कुछ पोर्शंस अलग-अलग करके देखना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल इस सेक्शन में कुछ और दिखेगा, इस सेक्शन में कुछ और दिखेगा, किसी सेक्शन के अंदर आप इस सेक्शन के अंदर कोई एनालिटिक्स लेना चाहते हैं, इस सेक्शन के अंदर आप कोई अदर हेल्थ एक्टिविटी जो होती है वो आप देखना चाहते हैं जो हमारी cctv मॉनिटरिंग के अंदर आती है, अगर वैसा कुछ देखना चाहते हैं तो Video Wall के माध्यम से देख सकते हैं। उसके साथ साथ में बहुत सारे और भी डिस्प्ले लगे होते हैं कंट्रोल सेंटर के अंदर। एक जो चीफ होता है अगर वो खड़ा है तो उसको बार-बार इधर-उधर नहीं जाना पड़ता, जो भी एक completely live monitoring video wall के थ्रू की जाती है। अब ये समझते हैं कि ये Video Wall कैसे बनती है, इसमें क्या-क्या कंपोनेंट लगते हैं। तो देखो कोई भी डिस्प्ले बनाने के लिए सबसे मेन चीज होती है एलईडीज। तो जी हाँ, इसके अंदर बहुत अलग-अलग तरह की एलईडीज आती है और ये जो एलईडीज होती है वो कमर्शियल सीरीज के अंदर आती है। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि हम बहुत सारे अलग-अलग तरह के नॉर्मल डिस्प्ले यूज करते हैं, अलग-अलग ब्रांड के यूज करते हैं, Sony, Samsung, LG, Hikvision, Dahua, बहुत सारे मॉनिटर्स हैं। ये सब नॉर्मल मॉनिटर्स हैं। इसी के अंदर एक सीरीज आती है that is the commercial. अब आपको इन नॉर्मल मॉनिटर के अंदर जो वारंटी होती है वो आपको लिमिटेड मिलती है, मतलब 1 ईयर की मिलेगी। प्लस ये जो नॉर्मल वाले जो मॉनिटर्स होते हैं वो जो बनाए जाते हैं वो अलग एक लेवल के लिए बनाए जाते हैं, कुछ घंटों के लिए बनाए जाते हैं, राइट, 24/7 के लिए नहीं बनाए जाते। तो ये जो Video Wall होती है इसके अंदर जो भी डिस्प्ले यूज किया जाता है वो मेन चीज 24/7 आपका वर्क करता है। इसकी लाइफ, इसकी जो ड्यूरेबिलिटी होती है वो काफी होती है। उसके साथ साथ में इसके अंदर जो ब्राइटनेस होती है जिसको मापा जाता है नीट्स की मदद से, जी हाँ, ये नीट्स जो होता है, जो ब्राइटनेस होता है वो भी इसके अंदर काफी बेटर होता है नॉर्मल डिस्प्ले से, इसलिए Video Wall का यूज किया जाता है। अब ये Video Wall के अंदर अलग-अलग टाइप की स्क्रीन साइज होती है, जैसे कि हम एक नॉर्मल यहां पर एलईडी की बात करेंगे जो इसका एक पोर्शन है उसके अंदर आपको 46 इंच मिल जाता है, 49 इंच मिल जाता है, 50 इंच मिलता है, 55 इंच मिलता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस ब्रांड के साथ में जाना चाहते हैं। आप यहां पर hikvision के साथ में जा सकते हैं क्योंकि hikvision भी आपको Video Wall सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। एज वेल एज आप dahua के साथ में जा सकते हैं, इसके अंदर भी वो आपको Video Wall सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। आप सैमसंग लेना चाहे उसमें जा सकते हैं, आप एलजी लेना चाहे उसमें जा सकते हैं। अब हर कंपनी के अंदर साइज थोड़ी सी डिफर होती है और उसके जो स्पेसिफिकेशंस होते हैं वो थोड़े से डिफर हो सकते हैं। अब Video Wall जब भी बनाई जाती है तो सबसे पहले आपको चाहिए कि एक वॉल की साइज क्या है, मतलब कि वो कितने बाई कितने की है, और इसी हिसाब से कैलकुलेशन बैठाई जाती है कि यहां पर आपका टू बाई टू का डिस्प्ले बनेगा, यानी कि दो आपकी एलईडी है वो ऊपर और दो एलईडी नीचे, जिसको टू बाई टू बोलते हैं। आप थ्री बाई थ्री बनाना चाहते हैं, आप टू बाई सिक्स बनाना चाहते हैं, आप जो भी कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं वो आपकी वॉल साइज के अकॉर्डिंग बन जाता है। इसके अलावा इसमें कुछ ब्रैकेट्स लगाए जाते हैं, जैसे कि हमने एलईडी का सिलेक्शन ले लिया। अब एलईडी के सिलेक्शन के बाद में आप इसके अंदर जो वॉल माउंट ब्रैकेट होते हैं वो होते हैं, कुछ फिक्स ब्रैकेट होते हैं, कुछ होते हैं फ्रंट मेंटेनेंस के लिए बनाए जाते हैं, जिसको एक बार आप पुश करते हो तो वो फिट हो जाता है और एक बार वापस से पुश करते हो तो बाहर आ जाता है। इसी के साथ में मॉड्यूलर ब्रैकेट भी होते हैं, कहीं पर आपके पास में वॉल नहीं है और आप उसको थोड़ा सा अलग जगह पर खुद वर्चुअल एक वॉल बनाना चाहते हैं, इस तरह के आपके पास में मॉड्यूल मिलते हैं जो कि आप सीधी की सीधी जो एलईडीज है वो बना सकते हैं, मतलब कि एज अ वॉल की तरह खड़ी कर दीजिए और वहां पर भी आपका Video Wall सॉल्यूशन है जो बन सकता है। एक और चीज यहां पर देखी जाती है जब भी एलईडी का सिलेक्शन करते हैं तो उसके अंदर होते हैं बेजल्स। जैसा कि आपने कई बार देखा होगा कि अगर आपने Video Wall देखा होगा या फिर ये Video Wall देख रहे हैं तो इसके अंदर आपको बीच में आपको क्लियर दिखाई देता है कि कोई लाइन है ब्लैक कलर की। अब ये लाइन जितनी ज्यादा पतली होगी एलईडी की जो कॉस्ट है वो उतनी ज्यादा बढ़ जाएगी, मतलब जो उसके बेजल्स होंगे। अब इसके अंदर अमूमन तीन तरीके की साइज ज्यादातर होती है। अगर बेजल्स की बात करें जो साइज होती है वो 3.5 mm, इसके साथ में इसके बाद में जो होती है वो है 1.7 या 1.8 mm, और जो दूसरी एक साइज होती है वो होती है 0.8 एट एम एम। तो इस तरह की टोटल तीन साइज है। अगर 3.5 एम बेजल वाला आप अगर डिस्प्ले लेते हैं तो उसकी जो कॉस्टिंग होगी वो थोड़ी सी कम होगी। इसके बाद में 1.7 वाला 7 वाला लेंगे तो इसके अंदर थोड़ी सी कॉस्टिंग बढ़ जाएगी और 0.8 वाले के अंदर और ज्यादा कॉस्टिंग बढ़ जाएगी। इसके साथ में एक और चीज दैट इज, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि नीड्स, मतलब कि इसकी ब्राइटनेस कैसी है, 350 नीट्स से ये शुरू हो जाता है, 350 नीट्स हो गया, 500 नीट्स हो गया, 700 नीट्स हो गया। तो आप जिस तरह की क्वालिटी को आप लेना चाहते हैं वो आप यहां पर ले सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग प्राइसेस होगी। तो अब ये तो कंप्लीटली बात हो गई कि आपने यहां पर एलईडी का सिलेक्शन कर लिया। आपको सबसे पहले एलईडी का ही सिलेक्शन करना होता है। एलईडी के सिलेक्शन के बाद में ब्रैकेट का सिलेक्शन हो गया कि आपके वहां पर वॉल की साइज क्या है या फिर आप कोई अलग से वॉल खड़ी करना चाहते हैं तो उसका सिलेक्शन हो गया। अब ये पूरा एक डिस्प्ले बन जाने के बाद में अब इसके अंदर क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों इसके अंदर क्या होता है कि फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पर थ्री बाई थ्री का एक डिस्प्ले सेट किया है, हम लोग एग्जांपल लेते हैं। और अगर आप यहाँ पर ये जो दो एलईडी देख रहे हैं तो इन दो एलईडी के अंदर आप कोई एक पर्टिकुलर कैमरा चलाना चाहते हैं या फिर पूरी एलईडी के अंदर चलाना चाहते हैं, तो ये सब कुछ कस्टमाइज किया जा सकता है कि आप कौन से सेक्शन में आप क्या चलाएंगे, हर एक चीज कस्टमाइज की जा सकती है। तो इसके लिए यहां पर आपके पास में एक और चीज पिक्चर में आती है और वो जो चीज होती है जो इन मॉनिटर्स को कंट्रोल करती है। इसके अंदर सबसे पहले होता है डिकोडर और दूसरे नंबर पे होता है कंट्रोलर। अब इन दोनों चीजों को समझते हैं कि ये डिकोडर और कंट्रोलर है क्या। अब सबसे पहले बात करते हैं डिकोडर के बारे में, और ये जो डिकोडर होते हैं वो हमारे सर्विलेंस इंडस्ट्री में काफी बेटर तरीके से यूज करते हैं और इसी को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। एक्चुअली डिकोडर क्या होता है, अब एग्जाम्पल कि हमने कहीं पर आ, एक सर्विलेंस सिस्टम लगाया हुआ है जिसके अंदर हमारे पास में टोटल 10 एनवीआर हैं या फिर 10 डीवीआर है, मतलब आपके पास में 10 आपके पास में आउटपुट्स है। अब ये आउटपुट में क्या आपको मिलता है, या तो आपको एचडीएमआई आउटपुट मिलेगा या वीजीए मिलेगा, या फिर इसके अलावा आपको जो आउटपुट मिलता है वो लेन के थ्रू मिलता है। ओके, अब ये जो आपने पूरा सेटअप लगाया वो कहीं पे भी लगाया हो सकता है, कैसे भी लगाया हो सकता है, लेकिन अगर आपके पास में यहां पर डिकोडर होगा तो डिकोडर के अंदर जो इनपुट होता है वो आरजे फोर्टी फाइव मतलब लेन का इनपुट होता है। अब ये जो लेन का इनपुट होता है वो आप कहीं से भी ले सकते हैं, आप कोई स्विच से ले सकते हैं, आप कोई राउटर से ले सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली आपके एनवीआर से भी ले सकते हैं। तो चाहे आपका जो कंट्रोल रूम है, मतलब कि जहां पर आपकी ये सब चीजें पड़ी है वो कहीं पर भी हो, और आप video wall कहीं पर भी बनाना चाहते हो तो बना सकते हैं। उसके लिए करना क्या होता है, सीधे आपके स्विच से जो लैन इनपुट है वो यहां पर डाल दीजिए। अब ये जो डिकोडर होते हैं वो अलग-अलग साइज के हिसाब से आते हैं, आपके रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे कि इसके अंदर जो साइज होती है, जैसे कि 4 इनपुट वाला चाहिए, 8 इनपुट वाला चाहिए, 10 वाला चाहिए, 12 वाला चाहिए, 16 वाला चाहिए, तो इसमें अलग-अलग तरह के इनपुट वाले आपको डिकोडर्स मिल जाते हैं। अब जितने भी आपके पास में लेन के कनेक्टिविटी होगी, मतलब आप इसके अंदर डालते रहिए, ठीक है। अब इसके अंदर डाला और इसके अंदर से फिर आपको आउटपुट मिलता है। अब ये जो आउटपुट होता है वो आपका एच से होता है। अब हमने ये जो थ्री बाई थ्री वाली जो डिस्प्ले ली थी Video Wall के अंदर, अब इसके अंदर जो एक होता है, एक जो कॉर्नर होता है जहां से आप शुरू करते हैं वो होता है इसका मास्टर डिस्प्ले। ओके, तो उसके अंदर आप HDMI को है वो आप इनपुट कर देते हैं, यानी कि इसमें से डिकोडर में से आउटपुट करेंगे और टीवी के अंदर आपकी जो एलईडी है उसके अंदर इनपुट कर देंगे। अब आपके पास में यहां पर एक और रोल आता है, उसको बोलते हैं यहां पर एक सॉफ्टवेयर। ठीक है, ये जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अगर जो ब्रांड का ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। जैसे सैमसंग का ले रहे हैं उसका मीडिया प्लेयर अलग होता है, उसका जो सॉफ्टवेयर है वो अलग है। और उसके साथ में अगर आप hikvision का ले रहे हैं तो आपको यहां पर भी एक अलग से सॉफ्टवेयर दिया जाता है और इसको बोलते हैं software module for the display management. एक नॉर्मल सॉफ्टवेयर होता है और अगर आप समझ लो कि इसको मैनेज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपके पास में लैपटॉप या पीसी होगा वो उसके साथ में कनेक्ट करेंगे, मतलब आप लैन के थ्रू कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद में आप जो भी कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे उसके अंदर बहुत सारे लेआउट्स होंगे। अब ये जो लेआउट्स होते हैं कि आप क्या कहां पर कौन सी चीज को चाहते हैं तो आप उसके अंदर डाल दीजिए एंड then after उसको पुश कर दीजिए, मतलब कि एलईडी को दे दीजिए, अपलोड कर दीजिए। फिर भले ही आपका पीसी हटा लीजिए, आपने जो सेटअप किया था वो सेटअप आपको यहां पर इस Video Wall के ऊपर दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आप उसके अंदर कुछ बदलाव करना चाहते हैं, अगेन वो जिसमें वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था वो पीसी या लैपटॉप को वापस से अटैच करिए, आपको जो करना है, जो सेटिंग्स करनी है वो फिर कर दीजिए, आपका Video Wall सॉल्यूशन जो है वो अलग से वापस से जो आपने चेंजेस किए थे वैसा हो जाएगा। तो इस तरह से आप पूरा का पूरा जो Video Wall है इसको आप डिजाइन कर सकते हैं। ये होता है डिकोडर। अब कंट्रोलर क्या होता है? एक्चुअली क्या होता है कि अगर हम लोग कोई एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री से हैं कि हमारा यहाँ पर लेन इनपुट नहीं है और आपके पास में यहाँ पर बहुत तरह के जो इनपुट मिल रहे हैं वो आपको HDMI के थ्रू मिल रहा है, तो ये जो कंट्रोलर होता है उसके अंदर बहुत सारे HDMI input होते हैं और उतने ही HDMI output होते हैं। जो क्या करेगा कि आपके पास में फॉर एग्जांपल चार इनपुट है, एक पीसी का इनपुट है या फिर एक कोई डीवीआर का इनपुट है, इसके बाद में आपके पास में कोई लैपटॉप का इनपुट है या फिर कोई और डिवाइस लगी हुई है, कोई मीडिया प्लेयर लगाया हुआ है उसका इनपुट है। तो यहाँ पर इनपुट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर कंट्रोलर मिलता है जो अलग-अलग साइज का होता है। आपको जैसी रिक्वायरमेंट होगी आप उस तरह का यहाँ पर इनपुट वाला कंट्रोलर ले सकते हैं। वो HDMI उतने इनपुट हो गए और उतने ही जितनी आप एलईडी लगा रहे हैं उतने आपको आउटपुट लगाने होते हैं। मतलब हर एक एलईडी में, मतलब ये जो Video Wall के पीछे जो पोर्ट होता है एलईडी के अंदर HDMI का, VGA का, तो वो जो आउटपुट है वो आप इसके अंदर वापस से कंट्रोलर के अंदर लग जाता है, हर एलईडी से निकलेगा और इसके बाद में आप उसको जिस तरह से चाहो वैसे कंट्रोल कर सकते हो। तो जैसा कि आपको समझ में आ गया, अगर आपके पास में लेन इनपुट्स आ रहा है तो आपको डिकोडर लेना है और अगर आपके पास में कोई डायरेक्टली HDMI है तो उसके लिए आपको कंट्रोलर लेना है। एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप डिकोडर को यूज करते हैं तो डिकोडर क्या करता है, एक्चुअली लेन डेटा को आपके एचडीएमआई वाले डेटा के अंदर कन्वर्ट कर रहा है, तो उसकी अपनी एक अलग से कैपेसिटी होती है, उस कैपेसिटी से ज्यादा नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल कि आपने 500 कैमरास लगाए और 500 कैमरा एक साथ में अगर आप डिस्प्ले पे देखना चाहें तो शायद आप नहीं देख पाएंगे, क्योंकि उसके लिए जो डिकोडर है उसकी उतनी कैपेसिटी, उतनी बैंडविड्थ वो लेने वाला होना चाहिए, उतना कैपेबल होना चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग ही आप यहां पर जिस तरह का डिस्प्ले चाहते हैं वैसा आप कर पाएंगे। सो दोस्तों कितना सिंपल था, एक बार से फिर से समराइज करते हैं। अगर आप वीडियो वॉल सॉल्यूशंस को बनाना चाहते हैं, अट्रैक्टिव दिखाना चाहते हैं, बहुत सारे डेटा एक साथ में करना चाहते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है। आपके पास में एक साइज होना चाहिए कि आपको कितनी साइज का वीडियो वॉल बनाना है। आपको थ्री बाई थ्री का बनाना है तो आपको सबसे पहले सिलेक्शन करना पड़ेगा आपको कौन सी एलईडी लेनी है। उसके साथ में इसके बाद में लगेंगे इसके अंदर ब्रैकेट्स की उसको आप किस तरह से फिटिंग करवाना चाहते हैं। इसके बाद में लगेगा आपको कंट्रोलर, जो एक डिकोडर भी होता है और एक कंट्रोलर भी होता है, आपको इसमें से कौन सा सिलेक्शन करना है। और इसके बाद में लगेगा आपको एक सॉफ्टवेयर जिसके थ्रू आप ये पूरा मैनेज कर पाएंगे। तो आपका ये जो पूरा ओवरऑल वीडियो वॉल सॉल्यूशंस है वो बनकर तैयार है। मुझे लगता है कि आपको काफी अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एक वीडियो वॉल सॉल्यूशन क्या होता है। बहुत ही सिंपल सा था, मैंने आपको समझा दिया। अगर आपको हमारा ये जो समझाने का तरीका है वो अगर पसंद आ रहा हो या फिर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बहुत मेहनत लगती है, बहुत रिसर्च करते हैं इस तरह के वीडियोस को बनाने में, सो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप के इंटरेस्टिंग चीजों को लेकर और टेक्नोलॉजी को लेकर। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।